आज वह मुबारक समय आ ही गया जो मुझे वर्षों से इंतजार था। आज हम Jagruti For Excellence का पहला अवार्ड गणेश जी को देने जा रहे हैं। वास्तव में यह अवार्ड देकर मैं उन्हें पुरस्कृत नहीं कर रहा हूं, वास्तव में यह पुरस्कार देकर मैं अपने चैनल को पुरस्कृत कर रहा हूं, जो ऐसे व्यक्ति जिन्होंने न केवल भारत में बल्कि विश्व छटा पे भी अपना पंचम लहराने के लिए तैयार हैं। इसके लिए मैं सबसे पहले आमंत्रित करता हूं संदीप जी, जो हमारे फाइनेंशियल लिटरेसी के हेड हैं और फाइनेंस के बारे में अलग-अलग चैनलों में आपसे रूबरू होते आ रहे हैं। Sandeep ji please come. Ganesh ji please आइए, आपका स्वागत है। Yes sir.
अ, सबसे पहले सर को बहुत बहुत अ, मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। एंड आपका जो भी जर्नी रहा है काफ़ी इंकरेजिंग है, काफ़ी इंस्पायरिंग है। एंड यूथ के लिए एंड इवन हम सब के लिए एक बहुत अच्छा मैसेज है uh, कि हर आदमी को अपनी लाइफ में एक फिजिकल एक्टिविटी या एक एम के तौर पे कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए। सो रियली बहुत अप्रिशिएट करता हूँ मैं आपके सारे एफर्ट्स को। एंड।
सर प्लीज इन्हें साल पहनाकर आप इन्हें सम्मानित करें। और सर ये award, thank you, thank good morning all of you. आज मैं आपके सामने एक ऐसे शख्स का परिचय करवाने जा रहा हूं जो आने वाले समय में एक इतिहास रचने जा रहे हैं। इन्होंने मात्र 3 साल में 697 राइड किया और उसमें 41,831 किलोमीटर का सफर तय किया। एक खूबसूरत शुरुआत ये महाराष्ट्र में, या आप कह सकते हैं भारत के बहुत सारे क्षेत्रों में कोई पहचान के मोहताज नहीं है। आज इनकी कहानी, इन्हीं की जवानी आपके सामने। इनका नाम गणेश देवीदास कंवर है। सर बहुत बहुत नमस्कार।
नमस्ते सर।
सर आप रहने वाले कहाँ के हैं?
मैं महाराष्ट्र के नासिक ज़िले में जो भूमि से वीर स्वतंत्र वीर सावरकर ने जन्म लिया है और सशक्त क्रांति की जिन्होंने शपथ ली थी, वो भगोर गांव से मैं आता हूँ।
बहुत ही खूबसूरत, एक अद्भुत जगह जहां से वीर सावरकर ने एक स्वतंत्रता का इतिहास रचा और एक स्वर्णिम भारत की रचना की। वास्तव में मिट्टी में वो खासियत होती है जो इस तरह के सूरवीर पैदा करते हैं।
रविन्द्रनाथ टैगोर ने भी कहा था, भारत की प्रत्येक मिट्टी चंदन योग्य है। और सर, बहुत बहुत नमन कि आप ऐसे क्षेत्र, ऐसे जमीन से बिलोंग्स करते हैं जहां से भारतीय इतिहास की रचना हुई और कहीं ना कहीं यह सौभाग्य आपको भी मिला जो ऐसे जगह से जन्म लिया। सर, आप क्या, आपके बारे में कुछ बताएंगे?
धन्यवाद। मैं अ, अ, एक ऐसे परिवार से आता हूँ जहाँ पे मेरे एक तो गांव में हमारे स्वतंत्र वीर सावरकर जी का जन्म हुआ था और मेरे नाना जी भी स्वतंत्र सेनानी हुआ करते थे वो टाइम पे होते।
अरे excellent, proud of you sir.
या सो
ये काफी सौभाग्य की बात है कि आज मैं एक ऐसे स्वतंत्रता सेनानी के खानदान के बच्चे से बातचीत कर रहा हूं जो अपने बारे में बताएंगे, जो किस तरह वो आगे इतिहास रचने की श्रृंखला में लगातार जोश के साथ आगे बढ़ रहे हैं।
मेरे नाना जी भी स्वतंत्र सेनानी थे, उन्होंने देश के लिए अपना पूरा जीवन त्याग दिया। उसके बाद में मेरे पिताजी, जिन्होंने हमारे परिवार को खड़ा करने के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी दाव पे लगा दी और आज भी वो कष्ट करते रहते हैं। वो एक संघर्षपूर्ण जीवन है और वो एक गवर्नमेंट सर्वेंट सर्वेंट थे, अभी फ़िलहाल ही रिटायर हुए और अभी अभी पूरा खेती देखते हैं।
संघर्षफुल जीवन है। सर, एक चीज मुझे काफी उत्सुकता है, जो आप साइकिल से मैंने दौड़ते हुए लोगों को देखा था, स्टंट करते हुए बाइक से, ये साइकिल से आपकी जो अंदर ये जागृति हुई, ये कैसी, इसकी क्या कहानी है?
एक्चुअली ये कहानी चालू होती है हमारा जो पूरा जग जहाँ पे शांत हुआ था 2020 में जब पेंडेमिक सिचुएशन आया था, कोविड की समय की बात है।
अच्छा, कोविड की समय की बात है। ओके सर,
सो कोविड के समय मैं जिस जिसमें काम करता हूँ वो मेरा IT क्षेत्र से मैं काम करता हूँ और वो देखा जाए तो twenty four by seven service provide करनी पड़ती रहती थी हमको वो टाइम पे और हमको अलाउड किया था गवर्नमेंट ने सर्विस देने के लिए।
ऐसा
सो वो चलते हुए आ, मैंने देखा आ, रास्तों पे काफ़ी बैरिकेटिंग करते थे पुलिस, किसी को छोड़ते नहीं थे, बावजूद हमको परमिशन मिली थी। और तो मैंने सोचा आ, क्यों ना हम लोग गाड़ी का क्यों गाड़ी का इस्तेमाल करें, क्योंकि वो टाइम पे काफ़ी पेट्रोल पंप ये सब बंद रहा करते थे, मिलना काफ़ी मुश्किल था।
जी हाँ, पेट्रोल का मिलना भी काफी मुश्किल था।
सो मैंने आ, मैंने सोचा कि हम लोग क्यों साइकिल पे ना जाए। तो वो मेरा जो ऑफिस था वो मेरे घर से एक तीस किलोमीटर की लंबाई पे था। तो मैंने सोचा हम लोग एक बार ट्राई करते साइकिल पे। इसके पहले भी मैंने जब स्कूल में था तो वो टाइम पे मैं काफ़ी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में लगा रहता हूँ, तो एक थोड़ा सा जुनून था ही।
कहने का तात्पर्य जो ये कोविड का समय था, उसी समय आप इस चीज की जन्म हुई।
करेक्ट, इसी
बड़ी ही खूबसूरत चीज है। बहुत सारे समय में विकट स्थिति में बहुत सारे लोग अपने आप को तोड़ देते हैं, जबकि एक इतिहास रचने वाले रिकॉर्ड तोड़ते हैं, और आप उन्हीं में से एक हैं सर।
सर, अभी आपका जो साइकिल रेस में आपने अभी क्या-क्या अर्जन किया है?
सो, वो टाइम पे मैंने साइकिल को अपना लिया और मैंने as a office transportation mode में ही साइकिल पे मेरा प्रवास चालू किया। तो प्रैक्टिस इतनी हुई सर, मेरे दिन भर में मैं 60 किलोमीटर अप एंड डाउन करता था। तो वो प्रैक्टिस चलते हुए मुझे जानकारी मिली कि हमारा एक ऑडेक्स इंडिया क्लब भी है जो एफिलेटेड टू फ्रांस है।
ओके,
तो वो क्लब में मैंने मेंबरशिप लिया और वो क्लब में क्या होता है ना सर, एक साल के अंदर में 200 किलोमीटर, 300 किलोमीटर, 400 और 600 किलोमीटर ऐसे चार राइड वो टाइम पीरियड देते हैं। वो टाइम पीरियड में आपने कंप्लीट की, एक ही साल में ये चार राइड आपने कंप्लीट की तो आपको एक एसआर करके एक टाइटल मिलता है जिसको सुपर रैंडोनी रैंक बोलते हैं।
ओके,
सो, वो मैंने एक ही साल के अंदर में छः बार अचीव किया, जो कि वो टाइम पे 2020 में महाराष्ट्र में अभी तक वो सबसे बड़ी अचीवमेंट थी। और फिर वहाँ से मेरा प्रवास साइकिलिंग जर्नी वहाँ से चालू हुई।
बहुत ही खूबसूरत। सर, अभी आपका बहुत सारे न्यूज़पेपर में बहुत सारे कटिंग्स जो आप अभी देख रहे हैं स्क्रीन पे, इसकी क्या कहानी है?
सो, जिस तरीके से आपको मैंने बताया वो क्लब के साथ मैंने क्लब में मैंने मेंबरशिप लिया और मैंने वो टाइम पे सिक्स टाइम एसआर का एक जो अचीवमेंट था वो कंप्लीट किया। उससे चलते हुए आ, मेरे गांव ने मेरे मेरे जो अचीवमेंट किया था उसका दखल लिया और जो न्यूज़ मीडिया था उन्होंने मेरा ये प्रेजेंट करना चालू कर दिया क्या ये भगुर जिस गांव से स्वतंत्र सेनानी उभर के आए थे उस गांव से।
सर, अभी मैंने बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में देखे हैं आपके बहुत सारे फोटोग्राफ्स और बहुत सारी चीज लिखी हुई थी, बहुत सारी चीज तो मुझे समझ में नहीं आई जो मराठी में लिखा हुआ, कृपया उस पर प्रकाश डालेंगे।
सर अभी जो आप न्यूज़ देख देख रहे हैं वो फ़िलहाल मेरी पंढरपुर की साइकिल वारी की न्यूज़ देख रहे हैं। आपको पता ही रहेगा महाराष्ट्र के आराध्य दैवत पंड अपने विट्ठल जी, जो लोग वहाँ पे पैदल वारी करके जाते हुए जाते हैं। बट कुछ हमने साइकिल वारी का अलग स्टार्ट किया और मैंने सोचा चलो अभी जैसे मैं नासिक से पूना में शिफ्ट हुआ तो मैं सोचा पूना से हम लोग साइकिल वारी करके देखते हैं वो कैसा अनुभव है।
स्टार्ट किया है। एक्सीलेंट,
सो, मैं यहाँ से निकला, कुछ रिटर्न का जो जर्नी था साइकिल के ऊपर वो कुछ 451 किलोमीटर का था और वो मैंने 19 आवर्स में कंप्लीट किया।
अरे excellent, proud of you sir.
Thank you, thank you
इस तरह के और से सारे कितने बहुत सारे मैंने आपके फाइल्स में देखे हैं सर्टिफिकेट्स, अवार्ड्स, लेकिन कुछ अवार्ड्स के बारे में बताएंगे आप?
सर. जिस तरीके से मैंने अभी बताया कि मैं 2020 में मेरा कोविड का समय चालू हुआ तब से मैं साइकिलिंग का साइकिलिंग करता हूँ और ऑडेक्स क्लब के साथ में मैंने मेंबरशिप भी लिया था। वो टाइम पे मैंने एक साल में सिक्स टाइम सुपर एंडोनियरिंग का टाइटल अचीव किया था, जो कि महाराष्ट्र में कोई अचीव नहीं कर कर गया था। तो वो टाइम पे मैं एक मैं व्यक्ति था। तो सो वो एक मेरा काफ़ी बड़ा अचीवमेंट था।
अरे वाह!
उससे मेरे को काफ़ी इंस्पिरेशन मिला और मैं फिर वहाँ से रुका ही नहीं, जो कि आज तक मैं पेपर में छाया रहता हूँ। वो मेरे को बहुत अच्छा लगता है मैं किसी के लिए कुछ प्रेरणादायी बन सकूँ आगे भी जाके। फिर मैंने आ, एक आपने सुना रहेगा टैंडम साइकिल बोलते हैं, जिसमें डबल सीट रहता है और दो साइकिल, दो राइडर उस पर बैठ के साइकिल चला सकते हैं।
अच्छा।
सो वो मेरे पार्टनर है और मेरे दोस्त डॉक्टर अनिल कानड़े जो भगूर से ही आते हैं। तो उनके साथ में मैंने वो टैंडम साइकिल पे तीन बार सुपर एंडोरियरिंग का किताब अचीव किया था, जो कि आज तक का वो वर्ल्ड रिकॉर्ड है और डॉक्टर कानडे ने उसके लिए फाइल भी प्रपोज किया है लिम्का लिम्का के साथ में।
एक्सीलेंट, प्राउड ऑफ you. बड़ा मुझे काफी गर्व हो रही है कि मैं आज ऐसे शख्स का के साथ बातचीत करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। सर, आगे का क्या फ्यूचर है आपका? आप मतलब क्या नया रिकॉर्ड तोड़ने के मूड में हैं?
सर वो जिस तरीके से मैंने बताया वर्ल्ड रिकॉर्ड की बात आती है तो फिर सीना चौड़ा हो जाता है, फिर उसके बाद तो हम लोग रुके ही नहीं। फिर उसके बाद मैंने हाफ आयरन मैन का एक टाइटल अचीव किया जिसमें two kilometre swimming, ninety kilometre cycling and then followed by twenty one kilometre running also.
अरे
वो विद इन ए नाइन आवर्स में कंप्लीट करना होता है, जो कि मैंने सात घंटे में पूरा किया था। जो thank you thank you.
अरे excellent sir, proud of you sir.
So ये होने के बाद में एक फाइव डेज़ फाइव डेज़ के अंदर ही आपको एक सुपर एंडोनियरिंग का किताब मिलता है, जो 1500 किलोमीटर का राइड होता है, जिसमें आपको 1500 किलोमीटर साइकिलिंग करनी पड़ती है पाँच दिन के अंदर में। वो भी मैंने फ़िलहाल कंप्लीट किया था मुंबई क्लब के साथ में।
अरे वाह, बहुत ही खूबसूरत जर्नी।
सो,
मुझे लग नहीं रहा कि आगे आप क्या-क्या रिकॉर्ड तोड़ने वाले हैं। एक फ्रांस के बारे में क्या आप बातचीत कर रहे थे सर, मुझे जरा उसके बारे में।
सर हाँ, जिस तरीके से मैंने बताया ये 200, 300, 400, 600 किलोमीटर का राइड होता है, with in a time period में करना पड़ता है और फिर एसआर मिलता है आपको एक टाइटल। उसी तरह लॉन्ग डिस्टेंस का साइकिलिंग होता है 1200 और 1000 किलोमीटर का, जो मैंने लास्ट ईयर कंप्लीट किया था, जिसके लिए अभी जिस तरीके से ऑडेक्स फ्रांस का क्लब है, वहाँ पे उनका एक बहुत बड़ा फ्लैगशिप प्रोग्राम बोल सकते हैं, जो तीन साल के बाद में वो राइड आता है, उसको पीबीपी बोलते हैं, पेरिस ब्रेस्ट पेरिस करके राइड होता है 1200 किलोमीटर का।
Yes sir.
90 आवर्स का उसमें कट ऑफ होता है, 90 आवर्स में आपको उसको कंप्लीट करना होता है।
अच्छा।
बट देखा जाए तो वो अपने वेदर कंडीशन के हिसाब से बहुत अलग रहता है वहाँ का weather condition.
Definitely definitely.
सो उसके लिए भी मैंने जो थाउजेंड किलोमीटर का राइड किया था वो क्वालिफाई राइड था फॉर this PBP और uh, फिर मैंने उसका रजिस्ट्रेशन भी फ़िलहाल ही किया है एंड सब डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट।
कब जा रहे हैं उसके लिए?
सर मैं अभी ट्वेंटी एथ अगस्त को वो राइड है, बट मेरा वीज़ा के लिए मैंने डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड किए and I am waiting for this visa.
ईश्वर करे आपको कि को वीजा मिले और भारतीय इतिहास के लिए एक नए पन्ने के अध्याय आरंभ हो। सर, आने वाले जनरेशन को आप क्या बोल संदेश देना चाहते हैं?
सर मैं तो आने वाले जनरेशन को यही सलाह दूंगा कि आप कम से कम अपने जो भी पेट्रोल और डीजल के ऊपर चलने वाली सुविधा है वो कम करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप नहीं साइकिल पे तो आप पैदल जाना कोशिश कोशिश कीजिए। जिस तरीके से आपको वो करने से एक तो आप पर्यावरण का भी रक्षण करते हैं, कार्बन फुटप्रिंट्स को आप ये बचाते हैं, एंड सेकंड थिंग आपका हेल्थ काफ़ी अच्छा रहता है। थर्ड थिंग आप कमर्शियली भी आपका योगदान उसमें काफ़ी मतलब आप वहाँ पे भी सेविंग कर सकते हैं।
काफी अच्छा।
सो कोई भी स्पोर्ट्स आप इसको एक मल्टी पैकेज के हिसाब से देखिए, जिस तरीके से आपकी आज के नौजवानों की देश के लिए काफ़ी ज़रूरत है। आप थोड़ा सा मतलब ठीक है, आप विज्ञान इतना आगे बढ़ गया है क्या कोई भी आ, रोग रहेगा, कोई भी ये रहेगा, उसके लिए आपके पास दवाई है। बट मैं ये सोचता हूँ, मैं ये लोगों को मैसेज देना चाहता हूँ कि कम से कम आप इसका, कम से कम आप इसको।
सर, मैंने जो आपका देखा, आपने कई एक कीर्तिमान स्थापित किए और आने वाले समय में बहुत सारे रिकॉर्ड को भी स्थापित तोड़ेंगे और नई कीर्तिमान स्थापित करेंगे। सर, आने वाले जनरेशन को आप कैसे देखते हैं और क्या संदेश देना चाहते हैं?
सर मेरा आगे वाले जनरेशन को यही संदेश रहेगा, आपकी देश को काफ़ी ज़रूरत है, इसके लिए आपका स्वस्थ रहना उतना ही ज़रूरी बनता है और स्वस्थ रहने के लिए आपको कोई ना कोई एक एक्सरसाइज डेली करना चाहिए, जो कि मैं cycling, swimming and running regularly करते रहता हूँ। आप भी कोई एक एक्सरसाइज इस आत्मसात कीजिए और जिससे आप स्वस्थ रह सकते हैं। आप खुद में इतना ठान लीजिए कि आपको साठ साल तक कोई भी दवाई नहीं खानी है, तब जाके आपके आपका ये।
बिल्कुल सही। स्वस्थ मस्तिष्क में ही स्वस्थ विचार उत्पन्न होते हैं और स्वस्थ शरीर ही एक कीर्तिमान स्थापित कर सकती है। वास्तव में सर, आपने जो स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता का जो अभियान चलाया है साइकिल से, वो सराहनीय ही नहीं, अद्भुत, अद्वितीय, अकल्पनीय और अविश्वसनीय है। मैं आपको इस कार्य के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और अगले एपिसोड में पुनः आपके साथ बातचीत करूंगा एक नए रिकॉर्ड के साथ। धन्यवाद।
Thank you sir, thank you, thank you.